जेई 2000 का देखो एक और बहुत बढ़िया सा सवाल देखो आपके स्क्रीन पर इस समय मौजूद है, देखो। और सवाल क्या कह रहा है, आप वहां पढ़ो, मैं फोन में पढ़ लेता हूं, है ना। क्या सवाल है? सवाल है a wind powered generator converts wind energy into electrical energy, ठीक है। विंड पावर जनरेटर जानते हो, ये जो पवन चक्कियां नहीं होती बहुत सारी पवन चक्कियां से ऊंची ऊंची पवन चक्कियां होती हैं, उसमें टरबाइन होता है, ऊपर ब्लेड होती है, तो उससे जब हवा आकर के टकराती है ना तो उससे वो ब्लेड घूमने लगती है और उसके साथ एक डायनामो कनेक्टेड होता है, उस डायनामो से फिर इलेक्ट्रिक पावर जनरेट हो जाती है, तो इसे विंड पावर जनरेटर कहते हैं। अभी मैं और अच्छे से बात करूंगा आपके साथ, है ना। अच्छा जी, ये बात हो गई। फिर बोल रहा है कि assume that the generator converts a fixed fraction of wind energy intercepted by its blades into electrical energy, ठीक है। फिर क्या बोला गया कि for wind speed v the electrical power output will be proportional to, ठीक है। ये सवाल है, आप लोगों ने सवाल देख लिया, मैंने यहां पढ़ लिया है, ठीक है। चलो आ जाओ, अब इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, ठीक है। देखो बेटा होता क्या है ना, जैसे अपन क्या करते हैं, अपन ने ऐसे ग्राउंड पर ऐसे बड़े बड़े अपन ने टावर लगाए होते हैं इस तरह से, ठीक है। और टावर लगा करके ऊपर वहां पर क्या होता है, बहुत बड़े बड़े ब्लेड्स होते हैं इस तरह से, बहुत बड़े बड़े ऐसे ब्लेड्स होते हैं इस तरह से होता है, है ना। मैं थोड़ा ज्यादा अच्छा क्या पता नहीं बना पा रहा हूं, पर मुझे लगता है मैं समझा तो पाऊंगा आपको, है ना, आप समझ पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो इस तरह से क्या है, बहुत बड़े बड़े ब्लेड्स होते हैं, है ना, ऐसे होती है पवन चक्की। और क्या होता है, जब जो हवा है ना, वो हवा आकर के इसके ऊपर इस तरह से स्ट्राइक करती है, इस तरह से जब स्ट्राइक करती है ना, तो ये जो पवन चक्की है ये ऐसे घूमने लग जाती है फिर, है ना। ये पवन चक्की कैसे कैसे कैसे, ये पवन चक्की ऐसे घूमने लग जाती है ओमेगा से, ठीक है। और फिर जब ये घूमती है ना, उस घूमने से क्या पैदा हो जाती है, electrical energy पैदा हो जाती है। बोलो बात समझ आ गई? अरे पक्का। अब आप मेरी बात सुनिए बेटा, ये जो विंड है ना, इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें विंड को एक फ्लूइड की तरह ट्रीट करना पड़ेगा, और वो ऑब्वियसली जो बह सकने वाली जो चीज होती है वो फ्लूइड ही होती है, तो विंड को हम लोग फ्लूइड मान सकते हैं, ठीक है। और मैं ऐसा कह रहता हूं कि विंड की जो डेंसिटी है उसको हम लोग रो मान लेते हैं, काफी ज्यादा अप्रोक्सीमेट कर रहा हूं मैं इसको, क्योंकि विंड की जो डेंसिटी वो कॉन्स्टेंट तो रहेगी नहीं, कॉन्स्टेंट कहाँ होती है भाई, हवा की डेंसिटी अलग अलग होती है, बट अपन अभी कॉन्स्टेंट मान करके इस सवाल को सॉल्व करेंगे कि उसकी जो डेंसिटी है वो हमने मान दी रो, ठीक है। और विंड की जो वेलोसिटी है ना, उस वेलोसिटी को हम लोग मान लीजिए v मान ले रहे हैं कि v velocity से आकर के वो विंड जो है उससे टकरा रही है। तो बोला ठीक है जी, बात समझ आ गई, है ना। और ये जो ब्लेड एरिया जो है ना, ब्लेड एरिया या ब्लेड एरिया, या हम लोग ऐसा बोल देते हैं कि वो जो हवा है ना उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया, उसको एक बीम की तरह मान रहे हैं, उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है उसको हम लोगों ने ए मान दिया। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का है ना। अब मेरी बात सुनो, आ जाओ। तो बेटा हमें तो ये बात पता है कि जो पावर होती है, जो पावर वो किसके बराबर होती है, फोर्स इंटू वेलोसिटी के बराबर होती है। ऐसा ही होता है, कुछ और होता है, फोर्स इंटू वेलोसिटी के। बोला हाँ सर, सर बात तो सही है, है ना। और जो वेलोसिटी है वो तो कांस्टेंट है, है ना। ऐसा सवाल में बोला हुआ है कि जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट है, और वेलोसिटी को कांस्टेंट मानने के चक्कर में ही हमने जो रो है ना उसकी जो डेंसिटी है उसको हमने कांस्टेंट माना है, ठीक है ना। डेंसिटी को हमने क्या मान लिया है, कांस्टेंट मान लिया है। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का? अब मेरी बात आप सुनिए जरा बेटा, जो फोर्स होता है फोर्स वो वाकई में डीपी बाय डीटी के बराबर होता है। ये जो पी है ये मोमेंटम वाला पी है, ये पावर वाला पी नहीं है। बोलो बात समझ आ रही है ना? और हमें पता है कि जो ये होता है, जो मोमेंटम होता है वो मास इंटू वेलोसिटी के बराबर होता है। अरे होता है ना, आप इसे ऊपर ले जाइए तो ये कितना हो जाएगा, डी बाय डी टी और ये आ जाएगा एम वी, क्या आ जाएगा साथ में एम वी, है ना। और जो वेलोसिटी है वो तो कांस्टेंट है, सवाल में बोला गया, तो वो बाहर आ जाएगी। तो जो फोर्स आ जाएगा वो आ जाएगा वी और साथ में डीएम बाय डी टी, है ना। अब डीएम बाय डी टी से क्या मतलब है, बेसिकली वो जो छोटा सा मास जो वो यूनिट टाइम में जाकर के उससे टकराया होगा, है ना। बोलो बात समझ आ रही है बेटा? अब आप बहुत ध्यान से देखिए, तो मैं ऐसा मान लेता हूं कि मान लो कुछ भी डीएल लेंथ जो है, डीएल लेंथ इस तरह से, डीएल लेंथ की जो विंड है ना, मैं बोल रहा हूं कि मान लो डीटी टाइम में जाकर के इससे ब्लेड से ऐसे टकरा गई होगी, है ना। डीटी टाइम में डीएल लेंथ की जो विंड है वो जाकर के इससे टकरा गई होगी। तो आप बहुत ध्यान से देखिए, तो अगर मैं इस वाले एरिया में, मतलब इस वाली वॉल्यूम में, यहां से लेकर यहां तक की जो वॉल्यूम है वहां तक की हवा का अगर मैं मास लिखना चाहूं तो देखिए मुझे ऐसे लिखना चाहिए। कैसे, सुनिए, जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है, ऐसे डीएम बाय डीवी, ऐसा ही तो होता है, मास पर यूनिट वॉल्यूम, तो डीएम बाय डीवी लिख दिया। तो देखिए वो जो डीएम आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, रो डीवी के बराबर आ जाएगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? ये डीवी वहां पर छोटी सी वॉल्यूम है डीवी, कंफ्यूज नहीं होना उसको उस वाले वी से उस वाले वी से। मैं एक काम करता हूं, इसको ऐसे घुंडी घुमा देता हूं ऊपर, ऐसे ऐसे कर दिया मैंने उसको, तो समझ जाना उसको, ठीक है। चलो आ जाओ। तो डीएम क्या आ गया, ये आया रो, और सुनो इस डीवी को क्या मैं ऐसा लिख दूं एडीएल, इसमें तो दिक्कत नहीं है ना, एडीएल लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते यार, बोलो बात समझ आई कि नहीं आई? भाई एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को अगर हाइट से मल्टीप्लाई कर देते तो वॉल्यूम मिल जाती है ना, ऐसा ही होता है कि नहीं होता कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को अगर लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या मिल जाएगी, वॉल्यूम मिल जाएगी, है ना। अच्छा जी, तो डीएम को हमने क्या लिख दिया, रो एडीएल लिख दिया, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आ जाओ, देखो ध्यान से देखो, तो बेटा जो फोर्स आ गया, फोर्स वो क्या आ गया, वेलोसिटी और d बाय डी टी, और साथ में क्या है, देखो रो और ए और साथ में डीएल, है ना। जो कांस्टेंट चीज है उसको बाहर निकालो, देखो रो कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है और अंदर बना हुआ है डीएल बाय डी टी। अब तुम मुझे ईमानदारी से बताओ ये डीएल बाय डी टी क्या है बेटा, डीएल बाय डी टी है वेलोसिटी ऑफ विंड। ये क्या है, वेलोसिटी ऑफ विंड। बोलो बात समझ आ गई? हाँ जी सर, ये बात तो समझ आई कि ये क्या है, वेलोसिटी ऑफ विंड है बेटा। एक तो मेरे यहाँ से जो ट्रेनें निकलती हैं ना बेटा, ऐसे दिमाग खराब कर देती हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। जैसे कि आप लोगों में से कई बच्चे जानते हैं, मैं हरियाणा के एक छोटे से लोकेलिटी रेवाड़ी से हूँ। तो रेवाड़ी में भी मैं उस जगह पे रहता हूँ, कईयों को इससे एड्रेस भी पता चल जाएगा कि रेवाड़ी में उस जगह पे रहता हूँ, ये बिल्कुल पास है लोकेशन, दिल्ली जयपुर जो अपना जो रेल एक्सप्रेस वे है ना, उसके बिल्कुल पास है कहीं तो मेरा घर, ठीक है। पहुंच मत जाना बेटा, ऐसा तू बड़ा स्टार नहीं है, तेरे घर पहुंच के क्या करेंगे हम, है ना। इधर आओ सुनो, देखो यहाँ देखो, तो ये क्या आ गया, ये आ गया एफ फोर्स आ गया हमारे पास, क्या आ गया, ये आ गया रो ए और साथ में वी स्क्वायर, ये आ गया फोर्स।
ठीक है, ये आ गया फोर्स। बोलो बात समझ आ गई? अब आप बहुत ध्यान से देखें तो जब फोर्स आ ही गया है तो देखिए पावर क्या हो जाएगी बेटा, पावर तो हमें पता है फोर्स इंटू वेलोसिटी होता है, तो ये क्या जाएगा रो ए और साथ में वी स्क्वायर और इंटू एक और वी, तो पावर कितना आ गया बेटा, ये आ गया रो, आज ये बहुत ज्यादा ही आवाजें आ रही हैं यार इनकी, रो ए और साथ में वी क्यूब। तो सवाल क्या पूछा गया था कि पावर इज proportional to, तो बहुत ध्यान से देखें तो power is proportional to V cube, है ना, वेलोसिटी ऑफ विंड के क्यूब से प्रोपोर्शनल है हमारी पावर। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का, इसमें कोई खास बात तो नहीं है। तो ये था हमारा छोटा सा लेक्चर जिसमें मैंने कुछ नए सवाल और कुछ सिंपल सिंपल सवाल और कुछ जेई के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को मैंने कराने का ट्राई किया। सारे के सारे सवाल तो करा पाना पॉसिबल नहीं है, हालांकि मेरा मन तो बड़ा करता है यार सारे के सारे करा दूं, पर उसमें क्या लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, ठीक है। बाकी ऐप में आप जाएंगे, वहां पर डीपीपी डाउनलोड करेंगे, उसके सोल्यूशन भी वहां पर अवेलेबल है उन, और डीपीपी में मैंने सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना वो सबके सब इंक्लूड कर दिए, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। और फिर भी दिक्कत आए तो फिर आप मुझसे पूछ तो सकते ही हो, वहां पर चैट बॉक्स में जाकर के आप बड़े रंग से सवाल भेजना स्क्रीनशॉट लेकर के कि सर ये सवाल जरा थोड़ा सा बता दीजिए, मैं आकर के वहां पे बता दूंगा, उसमें कोई खास बात नहीं है। बोलो बात समझ आई? तो अगर लेक्चर समझ आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना है और घंटी को प्रेस कर देना है ताकि अपने को जो भी लेक्चर आए उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और अपने दोस्तों के साथ जरूर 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 शेयर करना बेटा, बड़ी बड़ी कोचिंग्स में जो बच्चे बैठे हैं उनको भी कई जगह ये सब चीजें नहीं समझ आ रही हैं, तो अगर आपके शेयर करने से, किसी दोस्त को बता देने से अगर किसी का भला हो जाए तो हमें उस भले में खुश हो जाना चाहिए। वाकई में यही मानवता होती है बेटा। बोलो आया है कि नहीं आया? पक्का? चलो ठीक है, फिर हम लोग मिलते हैं किसी अलग लेक्चर में। बाय बाय, टाटा।